हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम फिर लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए हमारा राज्य बिहार। इसका दो पार्ट अभी तक हम लोग देख चुके हैं। आज हम देखेंगे इसका पार्ट थ्री। इसके बाद पूरा बिहार को हम लोग पढ़ लेंगे। किसी भी एग्ज़ाम को देने के लिए बिहार की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो बिहार से संबंधित इसको ज़रूर एक बार दो बार पढ़ के जाइए। मेरा उम्मीद है कि इससे पाँच से दस प्रश्न पूछेगा। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। RS competitive exam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सौराठ मेला। सौराठ बिहार के मधुबनी में प्रतिवर्ष मैथिली का विश्वव्यापी सम्मेलन होता है, जो मेले के रूप में परिणत हो जाता है। ये बहुत पूछता है परीक्षा में, बार बार ये पूछता है, सौराठ मेला कहाँ लगता है? मधुबनी में। कुछ अन्य मेला भी है जिसमें ज़्यादा मेल ज़्यादा इम्पोर्टेंट है राजगीर का मलमास मेला, बाबा ब्रह्मेश्वर नाथ का मेला, पावापुरी का दीपोत्सव मेला। दीपावली के समय बड़ी दिवाली को पावापुरी में बहुत बड़ा मेला लगता है, जैन योगी वहाँ एकत्र होते हैं। अब बड़गांव का मेला, ये सूर्य मंदिर है, बहुत प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है, यहाँ पे मेला लगता है, छठ का मेला लगता है। अब बिहार के पर्व त्यौहार देख लेते हैं। पर्व त्यौहार से हमेशा पूछता है। हम जानते हैं कि बिहार का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है छठ, लेकिन यहाँ का विशेष त्यौहार जो विशेष रूप से बिहार में मनाया जाता है मकर संक्रांति, रामनवमी, शिवरात्रि, होली, दुर्गा पूजा, ये तो सारे जगह का पर्व है। श्रावणी मेला जो झारखंड में अब होता है, बिहार में भी होता है, सब बराबर की पहाड़ी पर सावन में लोग। वट सावित्री, कर्मा पूजा, गुरु गोविंद सिंह का जयंती, ये सब इम्पोर्टेंट यहाँ का त्यौहार है। बिहार की प्रमुख नदियाँ, इससे हमेशा प्रश्न पूछता है। नदी किसी भी क्षेत्र की सांस्कृतिक संपदा होती है। इस मामले में बिहार गौरवशाली रहा है, जहाँ छोटी बड़ी अनेक नदियाँ मिलकर बिहार को वैभव प्रदान करती है। इसमें प्रमुख नदी है सोन, उत्तर कोयल, पंचाने, सकरी, चानन, अजय, कर्मनाशा, गंगा, सरयू या घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला बगान, कोसी, महानदी, पुनपुन, फल्गु और किऊल नदी। खेलकूद में यहाँ bihar में खेलकूद में फुटबॉल, हॉकी, टेनिस और गोल्फ भी पसंद किया जाता है। यहाँ खिलाड़ी खेलते कम हैं और खेलों को देखते ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ ज़्यादा खेल की अपॉर्चुनिटी नहीं है। bihar के महापुरुष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद bihar के सिवान जिले के जीरादेई के रहने वाले, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण का जन्म bihar के छपरा जिले के सिदाब दियारा गांव में हुआ था। इन्होंने bihar में एक क्रांति लाया। इस क्रांति से पूरे भारत का राजनीति ही बदल दिया। राम वृक्ष बेनीपुरी, बेनीपुरी का जन्म 23 दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को bihar में मुजफ्फरपुर जिले के कटरा थाना अंतर्गत बेनीपुर गांव में हुआ था। एक हिंदी के प्रसिद्ध कवि हैं। इनकी कई किताब बहुत प्रसिद्ध हुआ। बिस्मिल्लाह खां काफ़ी मशहूर, बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक, शहनाई बजाने में पूरे भारत में इनका नाम रोशन हुआ है। ये डुमरांव बक्सर के रहने वाले थे। इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया, भारत रत्न प्रदान किया गया। 2006 में इनका देहांत हो गया। नागार्जुन बहुत प्रसिद्ध नागार्जुन मधुबनी जिला के अंतर्गत सतलखा गांव के हैं। नागार्जुन की प्रारंभिक शिक्षा तरौनी गांव की संस्कृत पाठशाला से शुरू हुई। बाद में संस्कृत की विधिवत पढ़ाई बनारस जाकर शुरू की। नागार्जुन ने हर विद्या में विधा में लेखन कार्य किया, जैसे कहानी, कविता, निबंध, उपन्यास, खंड काव्य, बाल साहित्य, कॉलम आदि। इनकी प्रसिद्ध प्रसिद्ध रचना रतिनाथ की चाची, बाबा बटेश्वरनाथ, दुख मोचन, वरुण के बेटे, नई पौध, जमनिया का बाबा, युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, प्यारी पथराई आंखें, तालाब की मछलियाँ, चंदना, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, तूने कहा था, पुरानी जूतियों के कोरस, अनेक इनकी किताब हैं। कर्पूरी ठाकुर, कर्पूरी ठाकुर अत्यंत ही गरीब परिवार में पैदा हुए। निरक्षर और भूमिहीन परिवार में 24 जनवरी 1924 को जन्म लेकर कर्पूरी जी ने सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन और उसके बाद समाजवादी आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
सत्रह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी तक विधायक, सांसद, नेता प्रतिपक्ष, उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री के पद को सुशोभित करते रहे। उन्नीस सौ सड़सठ में वे bihar के सरकार के उप मुख्यमंत्री बने। उन्नीस सौ उनहत्तर से सत्तर तक संयुक्त समाजवादी पार्टी के अखिल भारतीय अध्यक्ष रहे। आपातकाल के बाद वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में केंद्र में जनता पार्टी की सरकार बनी और bihar में भी कई राज्यों की तरह जनता पार्टी की सरकार बनी। bihar में जनता पार्टी सरकार का नेतृत्व कर्पूरी जी ने किया। रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म तेईस सितंबर 1908 को bihar प्रांत के मुंगेर जिला के सिमरिया गांव में, जो वर्तमान में बेगूसराय जिला अंतर्गत है, में हुआ था। दिनकर का पहला कविता संग्रह रेणुका वर्ष 1935 में, 1946 में कुरुक्षेत्र, 1961 में उर्वशी का प्रकाशन हुआ। साहित्य जगत में इस काव्य रचना का अभूतपूर्व स्वागत हुआ। कामायनी और अंधा युग के बाद उर्वशी ने एक बड़े समुदाय को अपनी ओर आकृष्ट करने में सफलता हासिल की। सन उन्नीस सौ उनसठ में उन्हें पद्म विभूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया। 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर की रात को साढ़े ग्यारह बजे उनका दिल का दौरा पड़ा और उनकी मृत्यु हो गई। फणीश्वर नाथ रेणु। फणीश्वर नाथ रेणु बहुमुखी प्रतिभा के धनी और कलम के जादूगर थे। मैला आंचल उनकी प्रसिद्ध कृति है। मैला आंचल से इनका काफ़ी नाम हुआ। कुछ अन्य नाम भगवान महावीर, महर्षि याज्ञवल्क्य, विद्यापति, भिखारी ठाकुर, भारती, वीर कुंवर सिंह, कुमारिल भट्ट आदि प्रसिद्ध कुछ नाम है। bihar के प्रमुख साहित्यकार एवं उनकी कृतियाँ चाणक्य हैं, उनकी अर्थशास्त्र बहुत ही प्रसिद्ध किताब है ये। बाणभट्ट का कादम्बरी, हर्षचरित, चंडी शतक तीन, आर्यभट्ट का आर्यभट्टीय, दाऊद चंद्रायन, विष्णु शर्मा का पंचतंत्र, हितोपदेश, अश्वघोष, बुद्धचरित, वात्स्यायन का कामसूत्र। इतना किताब इंपॉर्टेंट है। फिर रामवृक्ष बेनीपुरी का अम्बपाली, संघमित्रा, रामधारी सिंह दिनकर का उर्वशी, सबसे इंपॉर्टेंट उर्वशी, रेणुका रश्मिरथी, फणीश्वर नाथ रेणु का मैला आंचल सबसे इंपॉर्टेंट, देवकी नंदन खत्री का चंद्रकांता संतति, इस पर सीरियल भी बन चुका है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का इंडिया डिवाइडेड, चंपारण में सत्याग्रह, दो इंपॉर्टेंट है।
फिर इसके बाद राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह का पुरुष और नारी इंपॉर्टेंट है। नलिन विमोचन शर्मा, बीस के दांत बहुत इंपॉर्टेंट है इस इनका। bihar में सबसे बड़ा व सबसे छोटा, जनसंख्या की दृष्टि से bihar का सबसे बड़ा जिला पटना, bihar का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म सोनपुर, bihar का सबसे बड़ा सड़क सेतु महात्मा गांधी सेतु, bihar का सबसे छोटा जिला शेखपुरा, bihar का सबसे छोटा जिला जनसंख्या में शिवहर और क्षेत्रफल में शेखपुरा। बहुत पूछा अभी कुछ दिन पहले ये बीपीएससी के एग्जाम में पूछा था कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन है, तो शेखपुरा। bihar का सबसे बड़ा शहर पटना, bihar का सबसे बड़ा तीर्थस्थल गया, क्षेत्रफल की दृष्टि से bihar का सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण, bihar का सबसे बड़ा रेल पुल अब्दुल बारी पुल कोइलवर, bihar की सबसे लंबी नदी गंगा नदी, bihar का सबसे बड़ा हवाई अड्डा जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना, bihar का सबसे बड़ा तारामंडल इंदिरा गांधी तारामंडल पटना, bihar में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कोसी, bihar की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना गंडक परियोजना, bihar का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत बैंक भारतीय स्टेट बैंक। ये bihar का संपूर्ण जानकारी तीन भाग में हमने इसको पूरा किया है। अभी तक आप मेरे channel RS competitive exam को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.